अस्सलामुअलैकुम, welcome to my youtube channel. आज हम बनाएँगे सूखे मुरमुरे का चिवड़ा, जो टी टाइम के लिए बेस्ट स्नैक है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। पैन गरम कर लें सबसे पहले। पैन गरम होने के बाद इसमें हम दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। एक छोटी मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज ऐड करेंगे। प्याज को तेल में अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। प्याज का कलर ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें फली के बीज डालेंगे। थोड़े से फुटाने ऐड करेंगे। इन सबको तेल में अच्छे से फ्राई होने देंगे। दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और थोड़े से लहसुन डालेंगे। लहसुन का कवर मैंने नहीं निकाली हूँ, बस थोड़ा सा उसको कट करके डाली हूँ। चार से पाँच साबित लाल मिर्च डालेंगे और उसको अच्छे से फ्राई होने देंगे। अब हम इसमें थोड़े से करी लीव्स ऐड करेंगे। लो फ्लेम पर रखकर सबको अच्छे से तेल में फ्राई होने देंगे। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, हाफ़ टी स्पून नमक डालेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम मुरमुरे डालेंगे और इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट तक इसको हाई फ्लेम पर रखकर इसी तरह से फिराते रहेंगे। ये देखिए चिवड़ा रेडी हो चुका है। अब हम इसको सर्व करेंगे लीमू और प्याज के साथ। इसको आप एक महीने तक भी स्टोर कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में रखकर। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।